Hello guys, welcome back to my channel. तो I hope आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह my YouTube family मैं भी ठीक हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, Aaj Maine अपना व्लॉग स्टार्ट किया मॉर्निंग में। तो मॉर्निंग में सबसे पहले उठी घर की डीप क्लीनिंग की। घर की डीप क्लीनिंग के बाद फिर मैंने कहा चलो घर की थोड़ी सफाई वफाई कर लूँ। उसके बाद फिर मैंने कहा चलो लंच का टाइम हो चुका है, तो मैंने कहा चलो लंच बनाते हैं। फिर जल्दी जल्दी करके मैंने ग्रीन चटनी बना ली। फिर मैंने जो चिकन थी, चिकन को मैरिनेट करके मैंने रख दिया था। मैंने कहा दो से तीन घंटे उसको लगेंगे, क्योंकि मैं बना रही हूँ आज chicken mandi. तो chicken mandi में बहुत टाइम लगता है, तो वेजिटेबल राइस भी पकते हैं, तो इसमें थोड़ा बहुत टाइम लगता है ऑफकोर्स। तो यहाँ पर मैंने चावल भी भिगो के रख दिए और सारे इंग्रेडिएंट मैंने काट दिए और वहाँ पे कुछ मैं टिक्के बनाने लगी हूँ। और यहाँ पे हरी मिर्चें, टमाटर, गाजर, दही सब चीज़ें मैंने यहाँ पर रख दी हैं। और यहाँ पर आधे टिक्के तल रहे हैं और आधे वेटिंग में हैं, तो हमें भी फ्राई किया जाए। तो फिर यहाँ पे मैंने तीन से चार प्याज कट कर ली थी गर्म ऑयल में और यहाँ पे मैं इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि पंद्रह मिनट बीस मिनट तक अच्छी तरीके से आप टिक्कों को जितना पकाओगे उतने अच्छे बनेंगे। क्योंकि फिर कच्ची चिकन तो अच्छी नहीं लगती, आपको पता है। जैसे कि जितना आप रोस्ट करते हो उतनी क्रिस्पी बनती है, उतनी चिकन आपकी अच्छी बनती है और मज़ेदार बनती है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, जल्दी जल्दी बनाया जाए। तो फिर यहाँ पर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे प्याज मेरी ब्राउन हो चुकी थी, तो मैंने कहा चलो जो इंग्रेडिएंट मैंने काटी हैं, गाजर है, जो ये सारी चीज़ें हैं, तो ये मैं पानी में डालती हूँ। इनको मैं शैलो फ्राई नहीं करती। अदरक लहसुन का पेस्ट भी है, क्योंकि मैं इनको शैलो फ्राई नहीं करती, क्योंकि ये बॉयल में ही सही हो जाती हैं। क्योंकि आप शैलो फ्राई करोगे तो फिर ज़्यादा गाजर पक जाती है, तो फिर अजीब सी हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी करके प्याज ब्राउन कर रही थी, तो मैंने कहा चलो इसके अंदर इंग्रेडिएंट भी डाल दूँ। फिर जो इंग्रेडिएंट मैंने काट कर रखी थी, फिर यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर देगचे में मैंने कहा चलो थोड़े से कागज़ वागज़ बिछा कर यहाँ पे जो टिक्के मैंने बनाए थे, मैंने कहा टिक्के भी इसके अंदर डाल दूँ, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी फ्राई करती जा रही थी। आपको पता है जैसे कि टिक्के बनाते हैं तो जल्दी जल्दी रखते हैं, नहीं तो फिर ठंडे हो जाते हैं तो फिर अच्छे नहीं लगते, क्योंकि टिक्कों में टाइम लगता है, चावलों में इतना टाइम नहीं लगता। क्योंकि चावल तो मैंने ऑफकोर्स भिगो के रखे थे, दो घंटे मैं पहले भिगो देती हूँ। और चिकन भी मैंने डेढ़ से दो घंटे मैरिनेट करके रखी थी, क्योंकि चिकन आप जितनी मैरिनेट करते हो और जितना अच्छी तरीके से उसको पकाते हो तो उतनी क्रिस्पी आपकी चिकन बनती है। तो यहाँ पे फिर अल्हम्दुलिल्लाह प्याज मेरे ब्राउन होकर दे ही नहीं रहे थे, क्योंकि गैस बहुत कम था, तो बिल्कुल लो फ्लेम कर दे। तो फिर यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह थोड़े से मेरे प्याज ज़्यादा ब्राउन हो चुके थे, तो क्योंकि मैं ज़्यादा ब्राउन मुझे नहीं करने, तो फिर यहाँ पर गाजर मैंने पानी में ऐड कर दी थी, हरी मिर्चें भी मैंने ऐड कर दी थी। फिर यहाँ पे मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी करके थोड़ा सा नमक भी ऐड किया जाए। वहाँ पे मैंने टोकरी में चावल ले लिए थे, क्योंकि मैंने कहा अब चावल डालने का भी टाइम हो चुका है, क्योंकि फिर गैस अगर कम हो जाएगा तो फिर मैं क्या करूँगी, मेरे चावल नहीं बनेंगे, मेरे चावल आधे पे रह जाएंगे, तो मेरी रेसिपी बिल्कुल ख़राब हो चुकेगी। तो फिर रेसिपी जब ख़राब हो जाती है तो फिर कितना गुस्सा आता है। तो मैं तो बस पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छी तरीके से मेरी रेसिपी बन जाए, और मैं इतनी मेहनत भी करती हूँ, मैं कहती हूँ बस अच्छी सी चीज़ बने।
सब घर वाले खाएँ तो कहें वाह कितने अच्छे बनाए। तो मेरी तो आदत यही होती है, तो मैं मेहनत भी बहुत करती हूँ। तो मेरे व्लॉग प्लीज़ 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 मेरे वन के करवा दो, प्लीज़ मेरे वन के हो जाएंगे तो छोटी सी फिर पार्टी करेंगे। वन के मेरे नहीं हुए हैं। तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चावल दम पर हैं और यहाँ पे मेरी चिकन बन के रेडी हो चुकी थी, आधी मेरी वेटिंग में थी। तो I hope आपको मेरा छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करो, लाइक करो, शेयर करो, अच्छे अच्छे कमेंट करो। तो यहाँ पर मेरे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ग्रीन वाली चटनी, मेरे चावल और मेरे टिक्के कितने अच्छे लग रहे थे माशाल्लाह। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।